खाली आप एक बार समझिए, देखिए कि क्या हो रहा है, ऑब्जर्व कीजिए। The bond order and magnetic character of C N minus, C N minus का बॉन्ड ऑर्डर थ्री हम लोग निकाल चुके हैं और चौदह इलेक्ट्रॉन है, चौदह इलेक्ट्रॉन है, सारा का सारा इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन के अंदर पेयर्ड होता है, सारा का सारा इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन चौदह इलेक्ट्रॉन में पेयर्ड होता है, अनपेयर्ड नहीं होता है। तो बॉन्ड ऑर्डर थ्री और साथ में डायामैग्नेटिक, बॉन्ड ऑर्डर थ्री और साथ में डायामैग्नेटिक। अब देखिए C N plus, C N minus, N O और C N, which has highest bond order, अपने से बनाओ, खुद से बनाओ, ठीक है। कॉन्फ़िगरेशन लिखो, चेक करो किसका बॉन्ड ऑर्डर कितना है। हम लोग को ये पता चल गया है कि सी एन का बॉन्ड ऑर्डर थ्री होता है, सी एन माइनस का। अब उसके बेसिस पे आप आगे पीछे करके सोचते चलो, ये आपका काम। सेवेंटी वन में आपके पास पूछा गया है which of the following molecule does not shows hydrogen bond. इसमें से कौन सा मॉलिक्यूल है जो एच बॉन्ड नहीं बना सकता? एच बॉन्ड जनरली बनाता है फ्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ हाइड्रोजन। तो सल्फर से जुड़ा हुआ हाइड्रोजन जो है वो एच बॉन्ड का फॉर्मेशन नहीं कर सकता, बाकी ये तीनों एच बॉन्ड बना सकता है। ये भी, ये भी डिफिनेशन में ही more electronegative element oxygen, fluorine और नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन करता है एच बॉन्ड। लिखा है the boiling point of a substance increases with increase in, boiling point of a substance increases with increase in intermolecular hydrogen bond, intramolecular hydrogen bond. Boiling point substance का कब बढ़ता है? इंटरमॉलिक्यूलर एच बॉन्ड से कि इंट्रामॉलिक्यूलर एच बॉन्ड से? ऑब्वियसली इंटरमॉलिक्यूलर एच बॉन्ड से बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज करता है, क्योंकि इंटरमॉलिक्यूलर एच बॉन्ड दो अलग अलग मॉलिक्यूल को जोड़ता है, जो सबसे इंपॉर्टेंट है। मान लो जैसे हम लोग वाटर का ही बात करते हैं, जब आप वाटर का बात करते हैं ना, तो इसमें वाटर के एक मॉलिक्यूल का वाटर के दूसरे मॉलिक्यूल के साथ एच बॉन्ड होता है, इसी एच बॉन्ड को आप इंटरमॉलिक्यूलर एच बॉन्ड कहते हैं। इंटरमॉलिक्यूलर दो दो अलग अलग मॉलिक्यूल्स के बीच का एच बॉन्ड, ये एक मॉलिक्यूल हो गया, ये एक दूसरा मॉलिक्यूल हो गया, उनके बीच का एच बॉन्ड इंटरमॉलिक्यूलर। तो इंटरमॉलिक्यूलर एच बॉन्ड में मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से जुड़ जाता है, जिस वजह से उसको हाई टेम्परेचर तक गर्म करना पड़ता है, तब जाके वो लिक्विड से वेपर स्टेट में कन्वर्ट होगा, इसीलिए उसका बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाता है। Intermolecular H bond, inter, intra नहीं, इंट्रा तो बी में।
73, 73 में लिखा है Which of the following statement is incorrect for writing the Lewis dot structure? Incorrect खोजना, incorrect. The total number of electrons required for writing the structure are obtained by adding the valence electrons of the combining atom. एकदम सही है। जो जो हमारा एटम्स आपस में कंबाइन कर रहा है उन सबका वैलेंस इलेक्ट्रॉन काउंट कर लो, सबको जोड़ दो, तुमको पता चल जाएगा कि लेविस डॉट स्ट्रक्चर में कितना डॉट्स आपको दिखाना है, क्योंकि कोर इलेक्ट्रॉन्स को हम लोग लेविस डॉट स्ट्रक्चर में नहीं दिखाते, केवल valence electrons. Knowing the chemical symbol of the combining atom and having knowledge of the total scale, skeletal structure of the compound, it is easy to distribute the number of electrons as bonding shared pair between the atoms in the proportion to the total bond. It is easy to distribute the number of electrons as bonding shared pair between the atoms in the proportion to the total bond. हाँ एकदम सही है। मान लीजिए जैसे आप किसी भी केमिकल कंपाउंड में, जैसे मान लीजिए ना आप सपोज हाइड्रोजन और क्लोरीन के बीच बॉन्ड बनाते हैं, तो हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन होता है वैलेंस सेल में और हमारे क्लोरीन के पास ऐसा सात इलेक्ट्रॉन होता है। अब आपको पता है कि क्लोरीन का सात इलेक्ट्रॉन देख के वैलेंस सेल वाला, आपको मालूम है कि एक इलेक्ट्रॉन अगर उसको मिल जाए तो वो स्टेबल हो जाए, और हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन है, अगर उसको क्लोरीन का एक इलेक्ट्रॉन मिल जाए तो स्टेबल हो जाए। तो ये सब जो आप सिंबल देख के डिसाइड कर रहे हैं कि हाँ हाइड्रोजन को एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, क्लोरीन को एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, तभी ना आप बोलते हैं कि सर एच और Cl के बीच एक सिंगल बॉन्ड बना हुआ है। इस सिंगल बॉन्ड के पीछे का नेचर ये होता है कि दोनों एक एक इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग किया है और उसी शेयरिंग की वजह से ये बॉन्ड आता है। तो बी आंसर इज करेक्ट। लिखा है सी में, in general the least electropositive atom occupies the central position in the molecule. ये गलत है, ठीक है, ये गलत है। सेंट्रल एलिमेंट वो जिसके पास ज्यादा से ज्यादा इलेक्ट्रॉन को एक्युमुलेट करने का क्षमता हो, जो अच्छे से बॉन्ड का फॉर्मेशन कर सके, वो है लीस्ट इलेक्ट्रोपॉजिटिव, ये जरूरी नहीं। After accounting for the shared pair of electron for single bond, the remaining electrons pairs are either utilized for multiple bonding or remains as the lone pair. एकदम सही है। एक बार आप एक सिंगल बॉन्ड बनाते, सबसे पहले सिंगल बॉन्ड बनता है जिसको आप सिग्मा बॉन्ड कहते हैं। उसके बाद जो बचा हुआ इलेक्ट्रॉन्स है, अगर फिर भी बॉन्डिंग कंप्लीट नहीं हुआ है तो आपस में साइडवेज ओवरलैप करके पाई बॉन्ड बनाएगा, और अगर बॉन्डिंग कंप्लीट हो गया है तो वो अनशेयर्ड फॉर्म में एज ए लोन पेयर रहेगा, अनशेयर्ड फॉर्म में एज ए लोन पेयर रहेगा। तो सी ऑप्शन इनकरेक्ट है, बाकी सब सही। ठीक है, आगे बढ़ो।
74, 74 में लिखा है which of the following statement is incorrect. फिर से इनकरेक्ट खोजना है। Lewis dot structure provide a picture of bonding in the molecules and ions in terms of shared pair of electrons and octet rule. एकदम सही है, केवल ऑक्टेट रूल मत समझो, हाइड्रोजन अगर है तो डुएट रूल भी मान लो, अदरवाइज हाइड्रोजन को छोड़ के बाकी सारे मॉलिक्यूल्स के अंदर वो ऑक्टेट रूल को फॉलो अप करता हुआ इलेक्ट्रॉन्स को as a dot as a cross दिखाता और बताता है कि हाँ बॉन्डिंग बन रहा है, दिखता है। Lowest energy structure is the one with highest formal charge on the atom. गलत हो गया ना, अगर चार्ज बहुत ज्यादा है, फॉर्मल चार्ज अगर हमारे एटम या स्पीसीज के ऊपर ज्यादा है तो याद रखना एनर्जी ज्यादा होगा, एनर्जी कम नहीं होगा, एनर्जी ज्यादा होगा। Octet rule is not applied in odd electron molecules, molecules with expanded octet and incomplete octet of the central atom. एकदम सही है, कोई दिक्कत नहीं। ऑक्टेट रूल यूनिवर्सल थोड़ी ना है, ऑक्टेट रूल यूनिवर्सल नहीं है कि हर मॉलिक्यूल उसको फॉलो ही करेगा। बहुत बार आपको ऐसा मिलेगा जहां ऑक्टेट रूल फॉलो नहीं होता, कहीं इलेक्ट्रॉन 8 से कम है फिर भी मॉलिक्यूल एग्जिस्ट करता है, जैसे बोरॉन का हेलाइड्स, BF3, BCl3, ये सब, एल्यूमिनियम क्लोराइड, AlCl3, BeCl2, ये सब ऐसा है जहां 8 से कम इलेक्ट्रॉन है फिर भी वो स्टेबल है, स्टेबल है और एग्जिस्ट करता है। तो बहुत जगह ऐसा है जहां 8 से ज्यादा इलेक्ट्रॉन है फिर भी मॉलिक्यूल एग्जिस्ट करता है, जैसे PF5 है, SF6 है, IF7 है, ये सब ऐसा है जहां सेंट्रल एटम के पास 8 से ज्यादा इलेक्ट्रॉन है। जब आप PCl5 या PF5 बोलते हैं तो फॉस्फोरस के पास 10 इलेक्ट्रॉन होता है। जब आप SF6 बोलते हैं तो सल्फर के पास 12 इलेक्ट्रॉन होता है। तो ऑक्टेट रूल यूनिवर्सल नहीं है, कभी फेल भी होता है, कभी कम कभी ज्यादा होता है, बिल्कुल सही। फिर अगला लिखा है energy required to completely separate one mole of a solid ionic compound into gaseous constituent ion is called lattice energy. ये भी सही है। अगर आपके पास कोई एक सॉलिड है तो उसके 1 मोल आयंस को एक दूसरे से अलग करके सबको गैसेस फेज में भेजने के लिए जो अमाउंट ऑफ एनर्जी का जरूरत पड़ता है उसको लैटिस एनर्जी कहते हैं। लैटिस एनर्जी का डेफिनेशन दो तरीके से दे सकते हो। आयंस जब एक दूसरे के नजदीक आए, सुनना बहुत ध्यान से, आयंस जब एक दूसरे के नजदीक आए तो उनके कंबाइन होने के बाद एक मोल सॉलिड का फॉर्मेशन होता है, तो जो एनर्जी रिलीज होता है दैट इज लैटिस एनर्जी। या इसी का उल्टा बोलिए, जब आप सॉलिड के एक मोल को तोड़ते हैं और आयंस को एक दूसरे से दूर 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 कर देते हैं अब उनको दूर करने में जो एनर्जी का जरूरत है उसको कहते हैं लैटिस एनर्जी। दोनों तरीके से आप बता सकते हैं, ठीक है, बढ़िया। और आगे 75 में लिखा है the important condition of Lewis dot structure of the covalent compound is R. Important condition जिससे आप लेविस डॉट स्ट्रक्चर बनाते हैं। Each bond is formed as a result of sharing of electron pair between the atoms. एकदम सही है कि जो भी कोवलेंट बॉन्ड बन रहा है वो दो एटम्स जो है अपना अपना इलेक्ट्रॉन शेयर करता है, उसी शेयरिंग से बनता है। अगर एक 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 इलेक्ट्रॉन दोनों शेयर करता है तो सिंगल बॉन्ड, अगर दो दो इलेक्ट्रॉन दोनों शेयर करता है तो डबल बॉन्ड, और अगर तीन तीन इलेक्ट्रॉन दोनों शेयर करता है तो ट्रिपल बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है। Each combining atom contribute at least one electron to the shared pair. बिल्कुल सही है, ठीक है, कि जो भी हमारा कंबाइनिंग एटम है, देखो लेविस डॉट स्ट्रक्चर सब अभी हम बात कर रहे हैं, आगे चल के कोऑर्डिनेट कोवलेंट बॉन्ड्स बना और उस कोऑर्डिनेट कोवलेंट बॉन्ड का कंसेप्ट था कि शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन एक ही एटम से आता है, लेकिन लेविस डॉट स्ट्रक्चर के अंदर बोला गया कि जो भी एटम्स कंबाइन करेगा वो हिस्सेदारी में, बॉन्ड बनाने के हिस्सेदारी में एक एक इलेक्ट्रॉन दोनों कंट्रीब्यूट करेगा। तो हम लेविस डॉट स्ट्रक्चर के हिसाब से बोल रहे हैं। The combining atom attain the outer shell noble gas configuration as a result of the sharing of electrons. एकदम सही, यही तो कारण है जिस वजह से एटम्स कंबाइन करता है। क्या कारण है sir? To gain stability by completing its octet, to gain stability, to acquire nearest noble gas configuration. यही तो कारण है कि इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग होता है, इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है, नहीं तो क्यों होने जाए, सब अपना अपना इलेक्ट्रॉन लेके अपने अपने घर में रहे। तो इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग क्यों हो रहा है? क्यों इसलिए हो रहा है ताकि अगल बगल का जो नोबेल गैस कॉन्फ़िगरेशन उसको एक्वायर किया जाए और स्टेबल हो जाए। तो बोलने के लिए आप ऐसा समझिए कि तीनों का तीनों स्टेटमेंट सही है, all of the above. 76, which of the following statement is incorrect? फिर से गलत खोजना है। Formation of positive and negative ions from the neutral atom by losing and gaining electron respectively. बिल्कुल सही है। पॉजिटिव कब बनेगा? जब इलेक्ट्रॉन का लॉस हो, और निगेटिव कब बनेगा? जब इलेक्ट्रॉन का गेन हो। Formation of positive negative ion involve the ionization enthalpy and electron gain enthalpy. एकदम सही। केटायन बनाना है तो ये सोचो कि इलेक्ट्रॉन कितना आसानी से रिमूव होगा, मतलब आयोनाइजेशन एनर्जी। एनायन बनाना है तो ये सोचो कि इलेक्ट्रॉन के ऐड करने में कितना ज्यादा एनर्जी रिलीज होगा, मतलब इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी।
Ionization enthalpy is always endothermic, ये भी सही है। आयोनाइजेशन इंथैल्पी का मतलब है इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए जो रिक्वायर्ड एनर्जी है। तो कोई भी एटम अपना इलेक्ट्रॉन ऐसे नहीं देगा आपको, उसका इलेक्ट्रॉन है, आप कैसे ले लीजिएगा? तो आपको अपना शक्ति दिखाना होगा। आपको अपना शक्ति दिखाने के लिए आपको उसको एनर्जी देना पड़ेगा और उस एनर्जी के बदौलत फिर इलेक्ट्रॉन है ना बाहर निकलेगा। सही है, जस्ट अ मिनट। तो देखो जैसे ही ना बताया जा रहा था कि आयोनाइजेशन इंथैल्पी जो है वो हमेशा इंडोथर्मिक ही होगा। कारण बहुत सिंपल है। तो उस केस में क्या होता है ना कि जब आप इलेक्ट्रॉन निकालना चाहते हैं तो ऑब्वियसली कोई इलेक्ट्रॉन तो देना नहीं चाहेगा, इलेक्ट्रॉन उसका अपना है, तो आपको है ना शक्ति दिखाना पड़ता है, जो हम बोल रहे थे उस समय। आपको है ना उससे इलेक्ट्रॉन खींचना पड़ता है। तो अब खींचने का मतलब ऐसा थोड़ी ना कि ऐसे पकड़ के खींच लीजिएगा, तो आप उसको हीट देंगे और हीट गेन कर करके कर करके इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से दूर होते जाएगा और एक समय ऐसा आएगा कि न्यूक्लियस से इतना दूर हो जाएगा कि आप बोल सके कि एटम से बाहर आ गया। तो खींचने का मतलब ऐसा नहीं कि ऐसे पकड़ के खींच लेना है, उसको हीट देना पड़ेगा और दे दे के आप है ना इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालिएगा। So process is always endothermic. अगला है the formation of positive and negative ions involve the electron gain enthalpy, गलत है। पॉजिटिव बनाने के लिए आयोनाइजेशन एनर्जी, निगेटिव बनाने के लिए इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी। ओके, तो लास्ट वाला इनकरेक्ट है, बाकी तीनों बहुत अच्छा है और तीनों को समझिए अच्छे से। 77, consider the following statements. Highly electronegative halogens and highly electropositive alkali metals are separated by noble gases. आपको करेक्ट स्टेटमेंट चुनना है। फिर से एक बार, highly electronegative halogens and highly electropositive alkali metals are separated by halogens, एकदम सही है। आप अगर मॉडर्न पीरियोडिक टेबल देखते हैं तो इधर है अल्कली मेटल्स और यहां है हैलोजेंस, ये बीच में नोबेल गैस। तो हैलोजन से अगर आपको अल्कली मेटल पे आना है तो आपको ये नोबेल गैस को पार करना है। हैलोजन से अगर आपको अल्कली मेटल में आना है तो आपको इस नोबेल गैस को पार करना है। जैसे अगर आप देखिए, अगर मान लीजिए हम लोग फ्लोरीन का बात करते हैं तो फ्लोरीन के बाद नियॉन आएगा और नियॉन के बाद फिर सोडियम आएगा।
Fluorine, halogen, neon, noble gas और उसके बाद sodium that is alkali metal. ठीक है, तो आपके पास पहला लाइन एकदम सही है। अगला है formation of negative ion from halogen atom and positive ion from alkali metal is associated with gain and loss of electron. Gain of electron, this is the character of halogen, and loss of electron, this is the character of alkali metal. तो ये भी सही। Negative and positive ions are stabilized by electrostatic attraction, ये भी सही है। इसी को तो आप लैटिस एनर्जी, लैटिस एंथैल्पी ये सब कहते हैं। जब केटायन और एनायन को एक दूसरे के नजदीक आने के लिए छोड़ दिया जाता है, they starts coming close to each other due to influence of electrostatic attraction. और इसी इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन की वजह से, इसी इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन की वजह से वो है ना फाइनली स्टेबल हो जाता है, सॉलिड का फॉर्मेशन करता है। तो बोला जाए तो वन, टू और थ्री तीनों सही है। D option, one, two and three all are correct. आइए seventy eight, which of the following is drawback of the octet rule? कौन इसमें ड्रॉबैक है आपको बताना है, उसे मतलब ऑक्टेट रूल से एक्सप्लेन नहीं होता है। It is clear that octet rule is based upon the chemical inertness of noble gases. However, some noble gases, for example, xenon and krypton, also combines oxygen and fluorine to form a number of compound. ये तो सही है। देखिए ऑक्टेट रूल बनाने के पीछे उस समय के साइंस का ये तर्क था, एक्सप्लेनेशन था कि नोबेल गैसेस स्टेबल होता है और नोबेल गैस अगर स्टेबल होता है तो हर अगल बगल वाला एलिमेंट नोबेल गैस कॉन्फ़िगरेशन को एक्वायर करने के लिए इलेक्ट्रॉन को शेयर करता है, गेन करता है, लॉस करता है, शेयर करता है, ताकि उसका ऑक्टेट कंप्लीट हो जाए। लेकिन साइंस जब डेवलप हुआ, एक मिनट, तो चलो थोड़ा इसमें आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो चलो इसमें आगे बढ़ते हैं, थोड़ा फोन उनसे डिस्टर्बेंस हो जा रहा है, कोई बात। तो पहला वाला ऑप्शन हम आपको एक्सप्लेन कर चुके हैं कि उसमें जो हमारा जेनॉन और क्रिप्टॉन है ये सब है ना आगे केमिकली रिएक्टिव पाया गया, जो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट फ्लोरीन या ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करता है। तो ऑक्टेट रूल यहाँ पे है ना धीरे धीरे जाके फेल होने लगा, बात समझे। फिर आगे है This theory does not account for the shape of the molecule. Octet rule shape के बारे में नहीं बताता, वो बस तुमको बताता है कि हाँ वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स का जो नंबर है कंबाइनिंग इस तरह से होना चाहिए कि वहां पे वैलेंस सेल में आठ इलेक्ट्रॉन हो जाए। वो तुमको शेप के बारे में नहीं बताता कि वो टेट्राहेड्रल होगा, ट्रायंगुलर होगा, क्या होगा, उसके बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं देता। लिखा it does not explain the relative stability of the molecule being totally silent about the energy molecule. ये एनर्जी के बारे में भी कुछ नहीं बताता, किसका एनर्जी ज्यादा है किसका एनर्जी कम है, इससे इसको कोई मतलब नहीं है। बस बता रहा होता है कि वैलेंस सेल में आठ इलेक्ट्रॉन हो जाए वो स्टेबल हो जाएगा। ठीक है, तो समझ के चलो तो ये डी ऑप्शन होगा। All of these are correct, all of these are correct. 79, consider the following statement, consider the following statement, और तुमको इसमें चुनना है करेक्ट स्टेटमेंट। लिखा है when a gas phase atom in its ground state gains electron the enthalpy change is called electron gain enthalpy. सही है, जब कोई neutral isolated gases species electron को गेन करता है तो गेन करने में जो एनर्जी को रिलीज या गेन करता है उसी को हम लोग इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी कहते हैं। अगर एनर्जी रिलीज करता है तो इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी निगेटिव होता है, एक्सोथर्मिक, और अगर एनर्जी गेन करता है, इलेक्ट्रॉन गेन करने के लिए एनर्जी गेन करता है, तो हमारा इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी पॉजिटिव आता है, इंडोथर्मिक। लेकिन जो एनर्जी का चेंज है उसी को हम लोग इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी कहते हैं। The electron gain process is always exothermic, ये जरूरी नहीं है, कभी-कभी इलेक्ट्रॉन का गेन इंडोथर्मिक भी होता है, कभी-कभी इलेक्ट्रॉन का गेन इंडोथर्मिक भी होता है, तो हमेशा एक्सोथर्मिक हो ये जरूरी नहीं है, ध्यान रखना। अगला है third, the ionization enthalpy process is always endothermic, ये एकदम सही है। इलेक्ट्रॉन का लॉस करना या इलेक्ट्रॉन निकालना हमेशा ही इंडोथर्मिक है, लेकिन इलेक्ट्रॉन का गेन करना इंडोथर्मिक या एक्सोथर्मिक कुछ भी हो सकता है। ठीक है, तो ये चीज आप ध्यान रखिएगा। तो कुल मिला के वन और थ्री, ये वाला सी ऑप्शन आपका करेक्ट है, सी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट है। ठीक है, सी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट है। ठीक है, आगे बढ़ो। Question number 80, which of the following is correct definition of bond angle? Bond angle का करेक्ट डेफिनेशन आपको खोज के निकालना है। It is the angle between the orbital containing bonding electron pairs around the central atom in a molecule or complex ion. एकदम सही है। जो भी हमारा बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स का इलेक्ट्रॉन होता है, उनके बीच का जो एंगल बनता है, जैसे ये मान लो सिग्मा बॉन्ड बन गया, उनके बीच का एंगल, ये एंगल ही बॉन्ड एंगल कहलाता है, ये एंगल ही बॉन्ड एंगल कहलाता है। बी में लिखा it is the degree which can be experimentally determined by spectroscopic method. It is a degree, degree क्या एंगल है तो डिग्री है, थोड़ा सी पढ़ते हैं। It helps in determining the shape of the molecule और कॉम्प्लेक्स आयन, ये तो सही है, सी वाला तो सही है। बॉन्ड एंगल के बेसिस पे हम लोग शेप या शेप ऑफ द मॉलिक्यूल या कॉम्प्लेक्स आयन हम लोग डिसाइड कर सकते हैं। तो चलो इस सब पे लेके चले ना, तो थोड़ा ये जो वाला बी वाला है उसमें एक खास तरह का मेथड का नाम लिखा हुआ, उतना मेथड के बारे में हमको उस, उस मेथड के बारे में हमको नॉलेज नहीं है। तो मान के चलते हैं कि बिकॉज यहाँ दो हो गया तो ऑल ऑफ द अबव दिया हुआ है तो ये बी करेक्ट होगा, लेकिन एक बार आप लोग देख लीजिएगा उसको, ठीक है, बुक से एक बार पढ़ लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। एट्टी वन, 81 में लिखा है NH3, NF3, both the molecules have pyramidal shape with a lone pair of electron or nitrogen atom. Why does that dipole moment of NH3 is greater than that of NF3? क्या रीजन है कि NH3 का जो डायपोल मोमेंट है वो NF3 के डायपोल मोमेंट से ज्यादा होगा? अगर आप प्रीवियसली क्वेश्चन पर देखेंगे ना तो एक जगह बहुत अच्छे तरीके से इसको एक्सप्लेन किया गया है। जो सबसे इंपॉर्टेंट रीजन है वो आपके डायपोल मोमेंट से निकल के सामने आता है। जब आप NH3 बनाते हैं तो हाइड्रोजन पे प्लस और नाइट्रोजन पे माइनस होता है, इसलिए डायपोल मोमेंट हाइड्रोजन से नाइट्रोजन की तरफ होता है। हर डायपोल मोमेंट हाइड्रोजन से नाइट्रोजन, और नाइट्रोजन और लोन पेयर का तो ऊपर हो गए, तो यहाँ पे जो चारों का चारों डायपोल मोमेंट्स है वो एक ही तरफ आ रहा है, तो इसका डायपोल मोमेंट ज्यादा होता है। जबकि NF3 के केस में अगर आप शेप को बनाइएगा, NF3 के केस में अगर आप शेप को बनाएंगे तो F का मोर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होने से F पे माइनस आता है, और F पे माइनस आएगा उस रिलेटिव में नाइट्रोजन पे प्लस आएगा, तो इस बार जो डायपोल मोमेंट है वो नाइट्रोजन से फ्लोरीन की तरफ, नाइट्रोजन से फ्लोरीन की तरफ और नाइट्रोजन से फ्लोरीन की तरफ होगा, और नाइट्रोजन से लोन पेयर की तरफ होगा। तो तुम यहाँ देखोगे तो एक डायपोल मोमेंट ऊपर है तो तीन नीचे, इस वजह से डायपोल मोमेंट का कंसेप्ट अगर पकड़ोगे तो NH3 का डायपोल मोमेंट बड़ा NF3 से होता है, NH3 का डायपोल मोमेंट बड़ा NF3 से होता है, ठीक है। अब आइए जरा यहाँ देखते हैं कि क्या-क्या रीजन दिया हुआ है। Because F is more electronegative than nitrogen, ये तो सही है भाई। Because in NF3 the orbital dipole is in the direction opposite to the resultant dipole moment of the 3 NF, एकदम सही है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का डायपोल मोमेंट NF3 के डायपोल मोमेंट के जस्ट अपोजिट में है, ये आपको फिगर में भी दिखा। Because in NH3 the orbital dipole is in the direction of the same dipole moment, एकदम सही। NH3 के केस में जो H का डायपोल मोमेंट्स का डायरेक्शन है और जो इलेक्ट्रॉन के ऑर्बिटल का डायपोल मोमेंट का डायरेक्शन दोनों सेम होता है, तो all of the above are correct, ये तीनों सही है और वो सब आपको इस फिगर में दिख रहा है आराम से। NH3 का जिधर है इलेक्ट्रॉन के ऑर्बिटल का डायपोल मोमेंट उसी डायरेक्शन में है, लेकिन NF3 में नाइट्रोजन और फ्लोरीन का जो डायपोल मोमेंट का डायरेक्शन है और इलेक्ट्रॉन के ऑर्बिटल का डायपोल मोमेंट का डायरेक्शन वो अपोजिट है, अपोजिट होने से सामने, ठीक है। चलो बढ़िया, अब आओ थोड़ा और आगे। Question number 82, consider the following statements, correct खोजना है, correct regarding the covalent bonds, correct regarding the covalent bonds. In the case of a covalent bond, the contribution from each atom is called the covalent radius of that atom. The contribution from each atom is called the covalent radius of that atom. सही है, कोई भी एटम का एक सर्टेन बाउंड्री तो होता नहीं है, जैसा कि बोर्स का ऑर्बिटल कंसेप्ट है, वो कहता है कि इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के चारों तरफ है ना, एक थ्री डायमेंशनल स्पेस में पाया जाता है, ठीक है। जो हम लोग का ऑर्बिटल कंसेप्ट है, जो बोर्स के अकॉर्डिंग, थ्योरी के अकॉर्डिंग में ड्रॉबैक है, तब ना क्वांटम मैकेनिक्स बताया बाकी सब। तो देखो एटम का एक खास बाउंड्री नहीं है कि यहीं तक एटम का इलेक्ट्रॉन रहेगा। तो जो कोवलेंट रेडियस हम लोग निकालते हैं वो बताता है कि एटम का कितना कंट्रीब्यूशन जो है वो उस पर्टिकुलर मॉलिक्यूल के अंदर है या बॉन्ड में है। सेकंड में लिखा है the covalent radius is half of the distance between two similar atom joined by a covalent bond in the same molecule. एकदम सही है। अगर हमारे पास H और H बॉन्ड बनाता है तो उनके बीच का जो भी डिस्टेंस है उसका आधा H का रेडियस कहलाएगा, दूसरा अगला H का रेडियस कहलाएगा। सही है, तो second is also right. Third में लिखा है the covalent radius is measured approximately as the radius of an atom core which is in contact with the core of an adjacent atom in the bonded situation.
एटम का कोई सर्टेन बाउंड्री नहीं है, ऐसा हम बार बार बोल रहे हैं। तो जब हमारे पास ये दो पर्टिकुलर एटम्स इस तरह से मिलता है तो न्यूक्लियस से न्यूक्लियस के बीच का कुछ डिस्टेंस होता है जिसको हम लोग कोवलेंट रेडियस, कोवलेंट डिस्टेंस कहते हैं, और इसी का आधा लेना कोवलेंट रेडियस कहलाता है। तो हम लोग ये मान सकते हैं कि इस एटम का बाउंड्री यहाँ तक है और दूसरे एटम का बाउंड्री यहाँ तक है। तो third is also right. Statements को पढ़ो, ध्यान से देखो। तो one two and three, one two and three all are correct. 82 के बाद 83, हमको लगा 83 दो बार हो गया क्या? हाँ, 83। 83 में बोला गया है consider the following statement, the canonical form have no real existence. मतलब आपके रेजोनेंस से अब बात होने लगा, रेजोनेंस रेजोनेंस रेजोनेंस। रेजोनेंस में जो भी पॉसिबल स्ट्रक्चर्स होता है उसको हम लोग कैनोनिकल स्ट्रक्चर कहते हैं, और जो पॉसिबल स्ट्रक्चर है वो मॉलिक्यूल का रियल एग्जिस्टेंस नहीं होता। इसका मतलब जो पहला लाइन लिखा है वो एकदम सही लिखा है कि canonical form have no real existence, canonical form का कोई भी रियल एग्जिस्टेंस नहीं होता। सेकंड में लिखा है the molecule does not exist for a certain fraction of time in one canonical form and for other fraction of time in other canonical form. देखिए ये कैनोनिकल फॉर्म का जो थ्योरी दिया हुआ है ना, वो थ्योरिटिकल ही है। प्रैक्टिकली मॉलिक्यूल किसी भी कैनोनिकल फॉर्म में एग्जिस्ट नहीं करता, वो सब केवल कॉपी पेन पे बनाने का चीज है, केवल कॉपी पे बनाइए और दिखाइए। मॉलिक्यूल रियल तौर पे किसी कैनोनिकल फॉर्म में नहीं एग्जिस्ट करता। मॉलिक्यूल का तो एक ही स्ट्रक्चर होता है, वो रियल हाइब्रिड जो फाइनल स्ट्रक्चर आप बनाते हो, तो कोई भी कैनोनिकल फॉर्म में एग्जिस्ट नहीं करता। There is no such equilibrium between canonical form as we have between tautomeric form. देखो tautomerism is different thing, उसमें एटम्स अपना पोजीशन बदलता है, मॉलिक्यूल एग्जिस्ट करता है। जैसे कीटो इनोल टॉटोमेरिज्म है, उसमें कीटोन फॉर्म, इनोल फॉर्म सब एग्जिस्ट करता है। और जैसा हम पहले बोल चुके, कैनोनिकल फॉर्म केवल थ्योरी में रहता है, practically does not exist. The molecule such as has a single structure which is the resonance hybrid of the canonical form and which cannot such a, as be depicted by a single Lewis structure. एकदम सही है। देखिए मॉलिक्यूल एक्चुअली जो रेजोनेंस में फाइनल मॉलिक्यूल या जो मॉलिक्यूल एग्जिस्ट करता है वो तो रियल हाइब्रिड के फॉर्म में रहता है, लेकिन उस रियल हाइब्रिड को आप किसी एक परफेक्ट लेविस स्ट्रक्चर से नहीं बना सकते।
उसके लिए आपको अलग अलग लेविस स्ट्रक्चर दिखाना पड़ता है। वही जो लेविस स्ट्रक्चर आप दिखाते हो ना, उसको कैनोनिकल फॉर्म नाम दे दिया गया है। लेकिन मॉलिक्यूल किसी भी कैनोनिकल फॉर्म में एग्जिस्ट नहीं करता, वो हमेशा एग्जिस्ट तो करता है रियल हाइब्रिड में। तो बोला जाए तो सबका सब सही है, सबका सब सही है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन इज 84। 84 <clears throat> में आपके पास लिखा है bond length depends upon the size of atoms, hybridization, resonance and bond order etcetera in the following relation. देखो बॉन्ड लेंथ ज्यादा होगा अगर साइज ऑफ एटम ज्यादा आई तो एकदम सही है। जितना बड़ा एटम होगा उतना बॉन्ड लेंथ दूर होगा, उतना बॉन्ड है ना, बॉन्ड का लेंथ है ना बड़ा होगा। सेकंड में लिखा bond length proportional hybridization, number of hybrid orbitals, ये भी बिल्कुल सही। एसपी हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल का बॉन्ड लेंथ छोटा होगा, sp2 हाइब्रिडाइज्ड, देखो अगर आप sp हाइब्रिडाइज्ड बोलते हो तो जो हमारा हाइब्रिड ऑर्बिटल है वो इतना बड़ा होगा, और जब तुम sp2 हाइब्रिडाइज्ड बोलोगे ना तो ये हाइब्रिड ऑर्बिटल इतना बड़ा होगा, और जब तुम sp3 हाइब्रिडाइज्ड बोलोगे तो उसका हाइब्रिड ऑर्बिटल और भी बड़ा होगा। तो तुम देख ही पा रहे हो कि हाइब्रिडाइजेशन में जैसे जैसे नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स बढ़ते जा रहा है वैसे वैसे हाइब्रिड ऑर्बिटल का साइज बढ़ते जा रहा है, तो ऑब्वियसली बॉन्ड लेंथ बढ़ेगा। तो दूसरा वाला भी सही है। Bond length proportional bond order, ये गलत है। Bond length is actually inversely proportional with bond order, तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होना चाहिए। बॉन्ड ऑर्डर ज्यादा होगा तो बॉन्ड लेंथ कम होगा एंड वाइस वर्सा। तो वन और टू ये दोनों सही है। 85, 85 में लिखा है which of the following statement is incorrect regarding Fajans rule. Fajans rule जिसमें आप पॉजिटिव केटायन और एनायन को मिलाते हैं तो कंपाउंड बनता है। कोई भी कंपाउंड 100% आयोनिक नहीं होता, उसके अंदर कोवलेंट नेचर होता ही है, ये सब जो आप पढ़े। तो आपको बताना है इसमें से कौन इनकरेक्ट है। It discuss the partial covalent character of ionic compound, एकदम सही है। कोई भी बना हुआ आयोनिक कंपाउंड कभी भी 100% आयोनिक नहीं होता, उसके अंदर कुछ ना कुछ कोवलेंट नेचर होता है, तो ये पार्शियली कोवलेंट कैरेक्टर को एक्सप्लेन करता है। फिर अगला है smaller the size of cation and larger the size of anion. Cation जितना छोटा होगा उसका पोलराइजिंग पावर ज्यादा होगा, उतना ज्यादा चार्ज का डिफ्यूजन होगा, उतना ज्यादा कोवलेंट नेचर होगा।
जितना बड़ा एनायन होगा उसका पोलराइजिबिलिटी उतना ही ज्यादा होगा, उतना ज्यादा चार्ज का डिफ्यूजन होगा, उतना ज्यादा कोवलेंट नेचर होगा। तो smaller the size of cation, larger the size of anion, the greater is the covalent character of an ion. ज्यादा से ज्यादा कोवलेंट नेचर होगा, और एकदम स्टेटमेंट सही है, कोवलेंट नेचर ज्यादा होगा, आयोनिक नेचर कम होगा। Greater the charge on cation, the greater the covalent character of the ionic bond, the greater the covalent character of ionic bond, covalent nature ज्यादा, बिल्कुल सही। For cation of small size and charge, the one with electronic configuration of noble gas is more polarizing than the one with transition metal configuration. ये उल्टा है, ये गलत है, ठीक है ना। हमेशा ध्यान रखना कि जो ट्रांजिशन मेटल वाला कॉन्फ़िगरेशन उसके अंदर ज्यादा पोलराइजिंग एबिलिटी हो जाता है comparison to noble gas configuration. तो ये उल्टा है, डी वाला उल्टा लिखा हुआ, तो इनकरेक्ट रहा डी। 86 लिखा है ऐसा, which of the following statement is incorrect? Postulates of VSEPR theory. The shape of a molecule depends upon the number of valence shell electron pairs. एकदम सही है, वैलेंस सेल में जितना भी इलेक्ट्रॉन्स एग्जिस्ट करता है उसका पेयर ही उसका शेप डिसाइड करता है। Bonded and non bonded around the central atom, एकदम सही है, ठीक है। हम लोग को इनकरेक्ट चुनना है, एकदम सही है ये वाला। Pairs of electrons in the valence shell repel one another since their electron clouds are negatively charged. Pair of electrons in the valence shell repel one another since their electron clouds are negatively charged. ठीक है, सही है ना कि जो भी हमारे वैलेंस सेल में इलेक्ट्रॉन पेयर है सब एक दूसरे को है ना रिपेल करेगा, क्योंकि सब इलेक्ट्रॉन से सिमिलर चार्ज है, repel each other. These pair of electrons tends to occupy such position in space that minimize repulsion and that maximize distance between them. एकदम सही, हमेशा इलेक्ट्रॉन पेयर अपने आप को इस तरह से एडजस्ट करता है कि उनके बीच का फोर्स ऑफ रिपल्सन कम से कम हो, डिस्टेंस ज्यादा से ज्यादा हो, स्टेबिलिटी ज्यादा से ज्यादा हो, एनर्जी कम से कम। The valence shell is taken as a sphere with the electron pair localizing on the spherical surface at minimum distance. Minimum distance कैसे? ज्यादा से ज्यादा दूर मैक्सिमम डिस्टेंस, मिनिमम डिस्टेंस नहीं, ज्यादा से ज्यादा दूर मैक्सिमम डिस्टेंस। क्लियर है? ठीक है, आगे आ जाओ।
87, Which of the following statement is incorrect regarding hybridization? Which of the following statement is incorrect? Which of the following statement is incorrect regarding hybridization? Hybridization को लेके बताना है, इनकरेक्ट बताना है। The number of hybrid orbitals is equals to the number of atomic orbital that get hybridized. एकदम सही है। अगर दो एटॉमिक ऑर्बिटल आपस में मिलेगा तो दो ही हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेगा, अगर तीन एटॉमिक ऑर्बिटल मिलेगा तो तीन हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल बनेगा, and so on. The hybridized orbitals are always equivalent in energy and shape. वो तो हर तरीके से ही सेम होता है। हाइब्राइड, हाइब्रिडाइजेशन के बाद जो ऑर्बिटल्स बन के तैयार होता है वो तो हर तरह से एक जैसा होता है, एनर्जी के बेसिस पे, शेप के बेसिस पे, साइज के बेसिस पे, ओरिएंटेशन की तरह, सब जगह। The hybridized hybrid orbitals are less effective in forming stable bond than the pure. ये गलत हो गया। हाइब्रिडाइजेशन के होने का बेसिक रीजन ही यही है कि हाइब्रिडाइजेशन के बाद जो ऑर्बिटल्स बनता है वो हमारा ज्यादा फेवरेबल बॉन्ड्स बना पाता है comparison to unhybridized atomic orbital. तो ये गलत हो गया। डी देख लो, these hybrid orbitals are directed in space in some preferred direction to have minimum repulsion, minimum repulsion एकदम सही बोल रहा है, minimum repulsion between electron pair and thus a stable arrangement. Therefore, the type of hybridization indicate the geometry of the molecule. एकदम सही। इन सब लैंग्वेज, इन सब स्टेटमेंट्स को अच्छे से पढ़िए। मिनिमम रिपल्सन होगा, इलेक्ट्रॉन्स ऐसे अरेंज करेगा कि मिनिमम रिपल्सन होगा, ज्यादा से ज्यादा स्टेबल अरेंजमेंट बनेगा और वही उसके ज्योमेट्री को डिसाइड करता है। ठीक है, तो 87 का C option is incorrect. 88, consider the following statement. H2O molecule has V shape with two lone pair of electrons. एकदम सही है। अगर आप H2O molecule draw करते हैं तो यहाँ पे ऑक्सीजन हाइड्रोजन के साथ दो बॉन्ड पेयर बनाएगा और ऑक्सीजन के ऊपर दो लोन पेयर होगा। तो अगर दो बॉन्ड पेयर और दो लोन पेयर रहेगा तो इसका शेप हम लोगों का भी शेप है और इसके ऊपर है ना भी शेप हम लोगों का एग्जिस्ट करता है। ये आपको वीएसईपीआर थ्योरी में बता दिया गया है। ठीक है, S four, S F four molecule है सी सौ, एस एफ फोर लीजिए। एस एफ फोर में अगर आप जाइएगा तो सल्फर आपको फ्लोरीन के साथ चार बॉन्ड बनाता हुआ दिखेगा और सल्फर के ऊपर एक पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी होगा। तो कुल मिला के यहाँ फोर बॉन्ड पेयर और एक लोन पेयर है। तो अगर आपको हाइब्रिडाइजेशन स्ट्रक्चर और शेप में अंतर पता है तो एक लोन पेयर और चार बॉन्ड पेयर रहता है तो सी सौ, तो पहला वाला भी सही था, दूसरा भी सही है। सी एल एफ थ्री, जब आप सी एल एफ थ्री बनाएंगे तो क्लोरीन तीन फ्लोरीन के साथ तीन बॉन्ड बना लेगा और इसके पास दो लोन पेयर रहेगा। अब देखिए जब हम सी एल एफ थ्री का बात करते हैं तो इसमें तीन बॉन्ड पेयर और दो लोन पेयर है। आप याद कर लीजिए, कॉपी पे आप देख लीजिएगा अगर आपको याद नहीं है तो, कि तीन बॉन्ड पेयर और अगर दो लोन पेयर है तो वैसे केस में है ना टी शेप मॉलिक्यूल का एग्जिस्ट करता है, तो तीनों का तीनों सही। बस वीएसईपीआर थ्योरी के बेसिस पे जो आप चार्ट बनाए हैं उस चार्ट को रीड कर लीजिए, बॉन्ड पेयर लोन पेयर पकड़ लीजिए, आपका आंसर है, तो सब सही है। 89, the correct statement among one two three, one two three में से आपको करेक्ट चुनना है। Valence bond theory can not explain the colour exhibited by transition metal complex, एकदम सही है, ठीक है ना। वैलेंस बॉन्ड थ्योरी से आप है ना कलर के इफेक्ट को नहीं एक्सप्लेन कर पाते। कलर इफेक्ट को एक्सप्लेन करने के लिए आपको कॉम्प्लेक्स के थ्योरी पे जाना पड़ता है, जिसमें डी ऑर्बिटल का स्प्लिटिंग हो जाता है, ईजी और T two G shape of orbitals का फॉर्मेशन होता है, तो वो आपके डी ब्लॉक और कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का पार्ट है, वो chemical bonding से थोड़ा आगे का लेवल। फिर अगला है कि valence bond theory can predict quantitatively the magnetic property of transition metal complex. हाँ, यहां से आप है ना जब आप कॉम्प्लेक्स कंपाउंड पढ़ते हैं तो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड के अंदर आप देख पाएंगे कि उसका जब हम लोग कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं सेंट्रल मेटल एटम का, तो वो तुमको उसके मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज के बारे में बता देता है कि वेदर इट इज राइट और रॉन्ग। ठीक है, तो यहाँ पे लिखा है कि वैलेंस बॉन्ड नहीं नहीं नहीं, वो तो कॉम्प्लेक्स होगा ना, यहाँ तो वैलेंस बॉन्ड थ्योरी लिख दिया ना, वो तो कॉम्प्लेक्स से पता चलता है, sorry CFT crystal field theory, complex से पता चलता है कि ट्रांजिशन मेटल का किस तरह का मैग्नेटिक कैरेक्टर है, तो उसको वीएसईपीआर थ्योरी से आप एक्सप्लेन नहीं कर सकते। Valence bond theory can not distinguish ligands as weak and strong, हाँ ये सही है। वैलेंस बॉन्ड थ्योरी कभी भी है ना स्ट्रॉन्ग और वीक लिगेंड्स को अलग नहीं कर सकता। ये जो लिगेंड वाला वर्ड आया ना, ये एक्चुअली कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स का पूरा सेक्शन है, पूरा का पूरा कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का पूरा थ्योरी इसी बात पे बेस्ट है कि सेंट्रल मेटल एटम कोई डी ब्लॉक या ट्रांजिशन एलिमेंट होगा जिसको कोई स्पेसेस, छोटा स्पेसेस या न्यूट्रल एटम, न्यूट्रल मॉलिक्यूल, वो अपना पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा। जो न्यूट्रल या एनायनिक स्पेसेस अपना pair of electron central atom को डोनेट करता है उसको लिगेंड्स कहते हैं। तो ये लिगेंड्स का पूरा कंसेप्ट जो है वो वीएसईपीआर थ्योरी के अकॉर्डिंग में नहीं चलता, ठीक है। तो इसीलिए लिखा है valence bond theory can not distinguish weak and strong field ligand. सही है भाई, तो वन और थ्री ये दोनों सही है, ये डी ऑप्शन इज करेक्ट। एक मिनट आगे बढ़ते हैं। नाइनटी, नाइनटी में लिखा हुआ है consider the following statement. In F2 molecule, FF sigma bond is formed by axial overlapping of two p orbitals. याद कीजिए आपके कॉपी पे आपको chemical bonding पढ़ाने के दौरान जब F का F2 बनाया गया था तो ये आपको बताया गया था कि ये PP ओवरलैपिंग है, PP ओवरलैपिंग। PP ओवरलैपिंग ये कैसे होता है? तो ये मेरे एक फ्लोरीन का एटम, ये फ्लोरीन का दूसरा एटम और ये उसका न्यूक्लियस। ये एक फ्लोरीन का पी ऑर्बिटल है, ये दूसरे फ्लोरीन का पी ऑर्बिटल है और दोनों इंड टू इंड उस तरह से ओवरलैप करके हमारा सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन किया। तो जो पहला स्टेटमेंट है वो आपका बिल्कुल सही है कि एफ एफ के अंदर जो है वो दो पी ऑर्बिटल्स का ओवरलैपिंग है, एक्सियल ओवरलैपिंग है, जिसको आप इंड टू इंड ओवरलैपिंग भी कहते हैं, इंड टू इंड। फिर अगला है in O2 molecule, O2 molecule में one sigma bond is formed, एक सिग्मा बॉन्ड बनता है by axial overlapping of p orbital and one pi bond is formed by lateral overlapping of p orbital. ये भी एकदम सही है। इसके लिए अगर आप O2 का ज्योमेट्री याद करेंगे तो एक ऑक्सीजन के पास one s two, two s two, two p x, two p y और टू पी जेड, यही तो है। अब आठ इलेक्ट्रॉन अगर भरिएगा ना तो इसमें दो जाएगा और इसमें एक और एक जाएगा। मतलब अगर आप इसमें थोड़ा सा बॉन्डिंग को ऑर्बिटल के अंदर अगर बॉन्डिंग को समझते हैं ना तो कुछ इस तरीके का बॉन्डिंग इसमें बनना स्टार्ट होता है। ये तीन एक्सेस हम इसमें ड्रॉ कर दिए फटाफट। अब आप देखो ऑर्बिटल्स कैसे है। ये एक ऑक्सीजन एटम है, ये दूसरा ऑक्सीजन एटम है, इसका ये पी ऑर्बिटल दूसरे के पी ऑर्बिटल के साथ इंड टू एंड ओवरलैप करके पहला सिग्मा बॉन्ड बनाता है। उसके बाद ये जो दूसरा पी ऑर्बिटल आता है एक ऑक्सीजन का, ये दूसरे के पी ऑर्बिटल के साथ साइडवेज ओवरलैप करता है और साइडवेज ओवरलैप करके पाई बॉन्ड बनाता है। तो पहले बनता है एक सिग्मा बॉन्ड, पहले बनता है एक सिग्मा बॉन्ड और फिर बनता है एक पाई बॉन्ड। तो सेकंड वाला भी सही है। अब देखो third, in N two molecule one sigma and two pi bonds are, all the three bonds are formed by lateral over. All the three bonds आप कैसे बोल सकते हैं? जब आप सिग्मा बॉन्ड बोल रहे हैं तो एंड टू एंड ओवरलैपिंग है ना, पाई बॉन्ड में ना लैटरल ओवरलैपिंग है, इसलिए ये थर्ड वाला गलत है। सिग्मा बॉन्ड है तो एंड टू एंड ओवरलैपिंग है, ऐसा पाई बॉन्ड है तब ना साइडवेज ओवरलैपिंग है, लैटरल ओवरलैपिंग। तो थर्ड वाला स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, थर्ड वाला इनकरेक्ट है, समझे? ऐसी चीज। चलो बढ़िया, आगे देखो 91, consider the following statement, when O2 is converted into O2 plus bond order decreases। अब देखो ये क्वेश्चन हम नहीं बता रहे, ये क्वेश्चन आपको खुद से कीजिए, ठीक है, अपने से करो, खुद से करो। 92, which of the following statement is incorrect regarding the condition for the combination of atomic orbital? The combining atomic orbital incorrect खोजना है। The combining atomic orbital must have the same or nearly the same energy, एकदम सही है, वैसा ही ऑर्बिटल्स आपस में कंबाइन करता है जब हमारे जिनका, जिनका एनर्जी लेवल या तो ऑलमोस्ट सेम हो या लगभग same. The combining atomic orbital must have the same symmetry about the molecular axis, एकदम सही है, मॉलिक्यूलर एक्सिस के अबाउट में वैसा ही ऑर्बिटल्स आपस में मिलता है जिसका एक ही तरह का सिमेट्री एग्जिस्ट करता है, ठीक है। अगला लिखा है the combining atomic orbital must overlap to the minimum extent, ये गलत हो गया ना, मिनिमम क्यों, ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा ओवरलैपिंग होगा, ऐसा ओवरलैपिंग नहीं होगा, ऐसा ऐसा नहीं होगा, ऐसा ज्यादा से ज्यादा ओवरलैपिंग होगा, जितना ज्यादा ओवरलैपिंग होगा बॉन्ड उतना स्ट्रांग होगा। तो मिनिमम क्यों, मैक्सिमम एक्सटेंट तक ओवरलैपिंग होता है, मैक्सिमम। फिर डी में लिखा है atomic orbitals have same और nearly the same energy will not combine if they do not have the same symmetry, एकदम ये भी सही है। मान लीजिए एटॉमिक ऑर्बिटल्स है, एनर्जी लगभग सेम है, लेकिन उनका सिमेट्री नहीं है। जैसे हम आपको ऐसे ही एक आइडिया देते हैं, मान लीजिए <clears throat> इधर एक पी ऑर्बिटल है और फिर ये एक पी ऑर्बिटल। अब आप बोलिए दोनों पी ऑर्बिटल है, मान लो दोनों सेकेंड ऑर्बिट का पी ऑर्बिटल है तो ऑलमोस्ट सेम एनर्जी, लेकिन इनका लाइन ऑफ सिमेट्री के अबाउट में जो इलेक्ट्रॉनिक डिस्ट्रीब्यूशन है वो सेम नहीं है।
तो ये आपस में कंबाइन नहीं करेगा, दे विल नॉट कंबाइन। तो सी आंसर इज इनकरेक्ट, बाकी चारों तीनों का तीनों करेक्ट है। सही है, थोड़ा आगे बढ़ते हैं। 93, when orbital of two atoms comes closer to form bonds, when orbital of two atoms comes closer to form bond, they their overlap may be positive, negative or zero, depending upon the sign, phase and direction of orientation of amplitude of orbitals wave function in the space. The condition for the positive overlap is, the condition for the positive overlap is, positive overlap का मतलब क्या? Same phase overlap. Same phase overlap का मतलब है कि अगर एक ऑर्बिटल का क्रिस्ट है इलेक्ट्रॉनिक वेव का तो दूसरे का भी क्रिस्ट हो। अब क्रिस्ट और ट्रफ तो नहीं बोलेंगे हम, तो बस ये बोलेंगे कि दोनों अगर प्लस मिल रहा है तो सेम फेज है, या अगर दोनों माइनस भी मिल रहा है तो सेम फेज है और पॉजिटिव ओवरलैप है। तो पॉजिटिव ओवरलैप का मतलब है प्लस प्लस के साथ, माइनस माइनस के साथ, इसको पॉजिटिव ओवरलैप कहते हैं। तो 93 में आपसे बोला गया the condition for the positive overlap is orbital forming bond should have same sign and orientation in space, एकदम सही है। Orbital forming bond should have opposite sign and orientation, गलत हो गया, अपोजिट साइन गलत हो गया, ठीक है। तो ए वाला आंसर सही है, प्लस प्लस के साथ माइनस माइनस के साथ। जैसे देखो ना, हम एक छोटा सा एग्जांपल में इसको और क्लियर कर दे क्योंकि अच्छा है। मान लीजिए ये पी ऑर्बिटल है और ये पी ऑर्बिटल है। अब दोनों का पॉजिटिव पॉजिटिव अगर आप ओवरलैपिंग में ले रहे हैं तो ये पॉजिटिव ओवरलैप कहलाता है। ये हमारा पी ऑर्बिटल है, ये भी पी ऑर्बिटल है। अब दोनों का निगेटिव निगेटिव अगर आप ओवरलैप कराने जा रहे हैं तो ये भी हमारा पॉजिटिव ओवरलैप काउंट होता है। तो ये भी पॉजिटिव ओवरलैप, ये भी पॉजिटिव ओवरलैप। लेकिन जब गलती कुछ ऐसा आप काम करें कि एक के प्लस को दूसरे के माइनस के साथ मिलाएं, तब हमारा ये निगेटिव ओवरलैप कहलाता है। ठीक है, positive overlap, negative overlap. 94, which of the following is not an essential condition for hybridization? कौन यहाँ हाइब्रिडाइजेशन के लिए एसेंशियल कंडीशन नहीं है? Orbital present in the valence shell of the atoms are hybridized, ये तो सही है भाई, होता है। Orbitals undergoing hybridization should have almost equal energy, ये भी सही है, अगर इक्वल एनर्जी रहेगा तभी हाइब्रिडाइजेशन में हिस्सा लेगा। Promotion of electron is essential, essential नहीं है, एसेंशियल कंडीशन थोड़ी ना है।
जरूरी थोड़ी ना कि हर इलेक्ट्रॉन प्रमोट ही हो, ठीक है, प्रमोशन के लिए जरूरी नहीं है। आप सेम बिना प्रमोशन के भी अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो वह हाइब्रिडाइजेशन में हिस्सा लेता है। डी में लिखा it is not necessary that only half filled orbitals participate in hybridization, in some cases even filled orbitals of valence shell takes place in hybridization. ये भी सही है कि हमेशा हाफ फिल्ड ऑर्बिटल ही हाइब्रिडाइजेशन में हिस्सा नहीं लेता, कभी-कभी कंप्लीटली फिल्ड और सेट ऑफ ऑर्बिटल्स भी हाइब्रिडाइजेशन में हिस्सा लेता है। हाँ, वो जो कंप्लीटली फिल्ड है वो लोन पेयर के फॉर्म में रह जाता है, लेकिन लेता है। 95, which of the following statement is correct? कौन सही है? Sigma molecular orbitals are unsymmetrical around the bond axis. ये तो गलत हो गया ना। सिग्मा मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल हमेशा एक्सिस के अराउंड में सिमेट्री को मेंटेन करता है। सिमेट्री, चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन बहुत सिमेट्रिकल होता है sigma. Pi molecular orbitals are not symmetrical around the bond. फिर से यहाँ बोलेंगे कि पाई ऑर्बिटल में भी इलेक्ट्रॉन का जो सिमेट्री है ना, वो इलेक्ट्रॉन का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो सिमेट्रिकल ही होता है, ठीक है। तो यहाँ भी वो सिमेट्री को ही फॉलो करता है, तो गलत है। फिर उसके बाद आपसे बोला गया sigma molecular orbital are symmetrical around, हाँ यही तो हम कह रहे हैं, ठीक है। Sigma and pi molecular orbitals are symmetrical around the bond axis. Sigma and pi molecular orbitals are symmetrical around the bond axis. अब बॉन्ड एक्सिस के अराउंड में सिमेट्री को बताना, एक्चुअली अनसिमेट्रिकल होता है। अनसिमेट्रिकल कौन होता है? पाई बॉन्ड, ठीक है। तो पाई बॉन्ड का मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल के अराउंड में जो सिमेट्री है वो सिमेट्री नहीं होता, अनसिमेट्रिकल होता है, तो ये भी गलत है, ठीक है। दिस इज 95। पांच क्वेश्चन और करना है इसमें, वहां तक जाना है। 96, consider the following statements. The electrons in a molecules are present in various molecular orbitals as electron of the atoms are present in various atomic orbitals. एक मिनट, आपको करेक्ट खोजना है। The electrons in a molecules are present in various molecular orbital as electrons of atoms are present in various atomic orbital. एकदम सही है। मॉलिक्यूल के अंदर इलेक्ट्रॉन्स जो है वो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में मौजूद होता है, जबकि एटम्स के अंदर इलेक्ट्रॉन एटॉमिक ऑर्बिटल मौजूद होता है। सेकंड में लिखा है atomic orbital is monocentric while molecular orbital is polycentric. Polycentric बोला जाए तो जो भी मॉलिक्यूल्स के बनाने में जो एटम्स यूज हो रहा है उन एटम्स के न्यूक्लियस के अराउंड में इलेक्ट्रॉन के मिलने का चांसेस बढ़ता है, तो पॉलीसेंट्रिक। जबकि एटम्स के अंदर एटॉमिक ऑर्बिटल में एक ही न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन मिलता है, तो ये भी सही है। If internuclear axis is taken to be in z direction, linear combination of 2pz of two atoms produce sigma 2pz and sigma star 2pz. एकदम सही है, क्योंकि हमारा z axis ही इंटरन्यूक्लियर एक्सिस माना जाता है और वही आपस में एंड टू एंड ओवरलैप करके सिग्मा बॉन्ड बनाता है। अगर वो सेम फेज में मिल रहा है, प्लस प्लस के साथ मिल रहा है तो सिग्मा 2pz, और अगर प्लस माइनस के साथ मिल रहा है, अपोजिट फेज में मिल रहा है तो सिग्मा स्टार 2pz। ठीक है, तो तीनों सही है, डी ऑप्शन होगा। 97, Consider the following statement. In the CH4 molecule, there are 8 valence electrons available for bonding. हाँ बिल्कुल सही, चार कार्बन से आएगा और चार एक एक हाइड्रोजन से, ठीक है, ऐसा। Sigma molecular orbital are symmetrical around the bond axis, एकदम सही, अभी हम लोग पढ़े कि बॉन्ड एक्सिस के अराउंड में सिमेट्री को फॉलो करता है। The formation of positive and negative ions involve electron gain enthalpy. अच्छा भाई, निगेटिव के लिए तो आयंस के लिए तो इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी होता है, लेकिन पॉजिटिव के लिए तो हम लोग आयोनाइजेशन एनर्जी होता है, तो ये गलत है। Hydrogen bonding is the characteristic feature of all polar molecules, ऐसा जरूरी नहीं है, सब मॉलिक्यूल थोड़ी ना एच बॉन्ड बनाता है, सब पोलर मॉलिक्यूल है वो सब जितना भी पोलर मॉलिक्यूल है सब एच बॉन्ड बनाता है क्या? ना, बिल्कुल जरूरी नहीं। वैसा ही मॉलिक्यूल जिसमें ऑक्सीजन, फ्लोरीन या नाइट्रोजन के साथ हाइड्रोजन मौजूद होगा वही केवल एच बॉन्ड बनाता है। ठीक है, तो वन और टू करेक्ट है, वन और टू करेक्ट है, A option. 98, A bonding molecular orbital always possesses lower energy than either of the atomic orbital that have overlapped to form its because. हमेशा से हुआ क्या है कि एटॉमिक ऑर्बिटल मिलता है कम एनर्जी का बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनाता है और ज्यादा एनर्जी का एंटी बॉन्डिंग बनाता है। अब आपको इसमें से चुनना है कि जो दिया गया स्टेटमेंट है उसमें कौन सही कौन गलत है।
Electron placed in bonding molecular orbital tends to hold the nucleus together and stabilize a molecule. एकदम सही है। बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल के अंदर इलेक्ट्रॉन्स जो है वो न्यूक्लियस के चारों तरफ रहता है, उनको एक दूसरे से बांध के रखता है ताकि मॉलिक्यूल स्टेबलाइज हो। Electron placed in a bonding molecular orbital repel each other, गलत हो गया। The electron density in a bonding molecular orbital is located between the nuclei of the bonded atoms. The electron density in a bonding molecular orbital is located between the nuclei of the bonded atoms, because of which repulsion between the nuclei is very less. एक मिनट, उनको तो सी वाला भी सही लग रहा है, इसका मतलब ये डी होगा, ठीक है। क्योंकि होता क्या है, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल जब बनता है तो जो हमारा इलेक्ट्रॉन्स है वो न्यूक्लियाई के बीच में आता है, जिससे न्यूक्लियस न्यूक्लियस के बीच का जो रिपल्सन है वो घट जाता है, तो वो दूर जाने के बजाय एक दूसरे के साथ बंधा रहता है, ठीक है। D. 99, if the intermolecular axis is taken to be in z direction, then molecular orbital obtained from 2px and 2py orbitals are not symmetrical around the bond axis because the positive lobes are above the molecular plane and negative lobes are below the molecular plane. एकदम सही है, ठीक है ना। पॉजिटिव लॉब्स जो है वो हमारे मॉलिक्यूलर प्लेन के ऊपर होता है, जहां पॉजिटिव ओवरलैपिंग होता है, and so on. Negative lobes are above the plane and positive lobes, ये गलत हो गया। Positive and negative lobes both are in same plane, ये भी गलत हो गया। तो आपका ए ऑप्शन है जो यहाँ पे सही है। चलिए इस सीरीज का लास्ट क्वेश्चन करते हैं, हंड्रेड। हंड्रेड में लिखा है which of the following statement is correct. Magnitude of H bond is maximum in solid state and minimum in gaseous state. एकदम सही है। सॉलिड स्टेट के अंदर होता क्या है, मॉलिक्यूल्स जो है वो एक दूसरे के नजदीक होता है, जितना नजदीक होगा एच बॉन्ड जो अलग अलग मॉलिक्यूल के बीच का बॉन्ड है वो उतना ही ज्यादा स्ट्रांग बनेगा, क्योंकि वो एक तरह का प्लस माइनस के बीच का इंटरेक्शन है, तो वो ज्यादा अच्छा बनेगा अगर मॉलिक्यूल्स नजदीक है। सही।
Intermolecular hydrogen bond is formed between two different molecules of same और डिफरेंट कंपाउंड्स, हो सकता है बिल्कुल, बस दो अलग-अलग मॉलिक्यूल होना चाहिए, ठीक है। Intramolecular H bond is formed when the hydrogen atom is in between the two highly electronegative atoms present within the same molecule. एक ही मॉलिक्यूल के दो ग्रुप के बीच जब एच बॉन्ड बनता है उसको हम लोग इंट्रामोलिकुलर कहते हैं। तो इंट्रामोलिकुलर एच बॉन्ड इस केस में बनता है। तो सारा का सारा all of the above are correct, ठीक है। तो ये रहा तुम्हारे पास पहले सीरीज में chemical bonding का ये 100 क्वेश्चंस। इन क्वेश्चंस को अच्छा कीजिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर। और जो लास्ट का थ्योरी वाला सेक्शन है ना, उन सबको अच्छे से समझिएगा, तब चैप्टर का एक कंसेप्ट बनता है। न्यूमेरिकल्स है, न्यूमेरिकल तो नहीं बोलेंगे, सब कुछ वैसे ही है, कंसेप्चुअल क्वेश्चंस है, और उसको आप बनाइए, ठीक है। चलिए इतना ही।